Friends, ms coder में आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो में आगे के जो क्वेश्चन है java के interview के अंदर जो पूछे जाते हैं उनको कवर करेंगे। तो यहाँ पर आज का जो हमारा क्वेश्चन है, which type of Java language is, Java किस तरह का एक लैंग्वेज है। आपको पता होना चाहिए कि java किस तरह का लैंग्वेज होता है। तो यहाँ पर देखिए, Java language is general purpose high programming language. Java जो होता है एक हाई प्रोग्रामिंग लैंग्वेज होता है और ये जनरल पर्पज प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है। How many keywords in Java, next question है हमारा कि java के अंदर कितने कीवर्ड्स होते हैं। तो java के अंदर जो टोटल कीवर्ड्स होते हैं वो 52 कीवर्ड्स होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर जो ज-, interview के अंदर पूछ लिया जाता है, what is package. Package क्या होता है आपको बताना होगा कि package क्या होता है। Package is a group of related classes. Package का मतलब होता है ये ग्रुप होता है जो क्लासेस एक दूसरे से रिलेट करती है उनको हम एक ग्रुप के अंदर, अ, ग्रुपिंग कर देते हैं, उसी को हम package बोलते हैं। इसको अगर हम सिंपल वर्ड में बोले, अपनी भाषा में बोले, तो ये एक फोल्डर की तरह होता है। जिस तरह से हम अब अलग-अलग डेटा के लिए अलग-अलग फोल्डर बना लेते हैं, इमेज के लिए अलग फोल्डर बनाते हैं और वीडियोज़ के लिए अलग फोल्डर बना देते हैं, म्यूज़िक के लिए अ, अलग फोल्डर बना लेते हैं। तो इसी तरह हम प्रोग्रामिंग की दुनिया में भी हम package बना लेते हैं और package के अंदर अलग-अलग क्लास जो होते हैं एक दूसरे से रिलेट करते हैं, उनको हम ग्रुपिंग करके रखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर abstract class और interface. अगर आप java के interview के लिए जा रहे हैं तब आपको ये क्वेश्चन बहुत ही अच्छी तरह से पढ़कर जाना है और इसको समझ कर जाना है कि abstract class क्या होता है और interface क्या होता है, इनके बीच में क्या डिफरेंस होता है। तो यहाँ पर देखिए हमने जो इम्पोर्टेंट और जो बेसिक डिफरेंस है दोनों के बीच में उसको यहाँ पर कवर करने की कोशिश की है। Abstract class can have abstract and non abstract method. जो abstract class होता है उसके अंदर, अ, एब्स्ट्रैक्ट मेथड भी हो सकते हैं और नॉन एब्स्ट्रैक्ट मेथड भी हो सकते हैं, लेकिन interface के अंदर जितने भी मेथड होते हैं वो सभी क्या होते हैं, एब्स्ट्रैक्ट मेथड होते हैं। Interface can have only abstract method, abstract method ही होते हैं जितने भी interface के अंदर मेथड होते हैं। तो I hope कि ये समझ में आ गया होगा कि abstract class क्या होता है और interface क्लास के बीच, सॉरी, interface के बीच में क्या डिफरेंस होता है। Abstract class के अंदर दोनों टाइप के मेथड हो सकते हैं, एब्स्ट्रैक्ट भी और नॉन एब्स्ट्रैक्ट भी, लेकिन interface के अंदर जो मेथड होता है वो ओनली एब्स्ट्रैक्ट मेथड ही होता है। नेक्स्ट जो यहाँ पर क्वेश्चन है, what is method. Method क्या है? तो मेथड, अ, हम फंक्शन को ही बोलते हैं। जो अब तक हमने सी या सी प्लस प्लस जितनी भी लैंग्वेज होती है सबके अंदर जो मेथड होते हैं वो सिंपल ही होते हैं। मेथड का मतलब होता है ये एक ब्लॉक होता है, कोड ऑफ ब्लॉक, उसको हम मेथड बोलते हैं। A method is a block of code which only runs when it is called. जब कोई देखिए, जैसे हमने यहाँ पर एक, ये हमारा एक ब्लॉक हो जाएगा और इसके अंदर जो कोड होंगे इसका ये पूरा हमारा क्या कहलाएगा, एक ब्लॉक कहलाएगा। और इस ब्लॉक को पहचान देने के लिए हम क्या करेंगे, इसका कोई भी नाम यहाँ पर दे देंगे, तो ये हमारा क्या हो जाएगा, एक ब्लॉक हो जाएगा। और ये तभी कॉल होगा, सॉरी तभी रन होगा जब हम इसको कॉल करेंगे। तो I hope कि यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा जो क्वेश्चन हमने आज की इस वीडियो में कवर किए हैं। नेक्स्ट वीडियो में इससे आगे के जो क्वेश्चन है उनको कवर करेंगे।